दोस्तों बात करें तो स्मार्टफोन के अंदर प्रोसेसर जो रहता है वो काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब देखा जाए तो उसके काफी सारी चीजें, लेकिन एक नए टाइप का जो प्रोसेसर होता है वो यहाँ पे मोबाइल फोन के अंदर आपकी एंट्री ले रहा है। और यहाँ पे जो प्रोसेसर के बारे में बात कर रहा हूँ ये बेसिकली होगा एक NPU यानी कि न्यूरल प्रोसेसिंग यूनिट। अब देखा जाए तो मोबाइल फोन्स के अंदर आज के समय में जो सबसे बड़ी चीज आ रही है ना वो होती है यहाँ पर AI यानी कि Artificial Intelligence, जिसका मतलब ये कि यहाँ पे जो Artificial Intelligence है उसका यूज करके आप मोबाइल फोन के अंदर नई नई चीजें आप कर सकते हो। यानी कि अगर आपको रियल टाइम में कोई अपनी कॉल आ रही है उसे ट्रांसलेट करना है वो कर सकते हो, Images जनरेट कर सकते हो, या फिर कोई भी अगर आपने टेक्स्ट कॉपी किया या मैसेजिंग वगैरह कर रहे हो तो उसकी समरी वगैरह कर सकता है। और ये कुछ सरफेस लेवल की चीज है, लेकिन आने वाले फ्यूचर में ये काफी सारी एडवांस चीजें आएंगी और आपके मोबाइल फोन के अंदर चलेंगी। और डेफिनेटली AI वाले फीचर्स को यूज करने के लिए मोबाइल फोन के अंदर NPU होना जरूरी है। आज के समय में क्वालकॉम के स्नैपड्रैगन की बात करें, मीडियाटेक के डायमेंसिटी के बारे में बात करें, इनके अंदर आपको NPU ऑलरेडी देखने को मिल रहा है, लेकिन ये अभी अवेलेबल है आपके महंगे और फ्लैगशिप फोन्स के अंदर। और जो फ्लैगशिप प्रोसेसर आते हैं उनमें और जो बजट प्रोसेसर्स आते हैं उनमें भी चीज है, लेकिन अभी भी उतनी ज्यादा पावरफुल नहीं है, क्योंकि NPU जो यहाँ पे जो काम कर रहा है ना बेसिकली यहाँ पर काम करता है कि आपके फोन के अंदर डेडिकेटेड Artificial Intelligence की परफॉर्मेंस को प्रोवाइड किया जा सके। अब देखो यार, एक मोबाइल फोन के एसओसी के अंदर सीपीयू होता है, जीपीयू होता है, आईएसपी होता है, लेकिन यहाँ पे NPU काफी ज्यादा एक इंपॉर्टेंट पार्ट सिर्फ इसलिए प्ले कर रहा है आज के समय में क्योंकि बाकी जगह डेवलपमेंट हुआ और सीपीयू जीपीयू काफी ज्यादा एडवांस हो गए और एक रेगुलर कंज्यूमर को अब इतना ज्यादा फर्क पड़ता नहीं है कि उसके फोन के अंदर सीपीयू कितना फास्ट है, कितना अनटू टू स्कोर हो रहा है। इसकी जो रिक्वायरमेंट रहती है वो काफी ज्यादा कम रहती है। लेकिन NPU एक ऐसी चीज है जिससे ये पता चलता है कि आपके मोबाइल फोन के अंदर AI वाले जो टास्क होंगे वो किस लेवल पे कर पाएगा। अभी के समय में पता हूँ प्रॉब्लम क्या है, मोबाइल फोन के अंदर काफी सारे जो फ्लैगशिप प्रोसेसर आते हैं जैसे कि लेटेस्ट स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री के बारे में बात करें, इसके अंदर आपको यहाँ पे NPU देखने को मिलता है, लेकिन उसके अंदर जो परफॉर्मेंस रहती है वो भी काफी अच्छी है। लेकिन मोबाइल फोन कंपनीज और सॉफ्टवेयर की लिमिटेशंस अभी भी ऐसी है कि अभी भी उसका अच्छे तरीके से यूज नहीं कर सकते। मतलब एक बात समझते हैं यहाँ पे कि मोबाइल फोन के अंदर अभी कोई AI टास्क यहाँ पे आपको करना है, जैसे कि सर्कल टू सर्च करना है, उसके लिए डेफिनेटली जो इमेज आप क्लिक करेंगे वो गूगल के सर्वर पे जाएगी, या फिर कई बार ट्रांसलेशन वगैरह करना है तो उसके अंदर भी जो टेक्स्ट रहेगा वो सर्वर पे जाएगा, वो प्रोसेस होगा, उसके बाद आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। और ऐसे काफी सारे टास्क जो अभी ऑन डिवाइस नहीं होते, यानी कि डिवाइस के अंदर नहीं होते, काफी सारी इंफॉर्मेशन बाहर भेजी जाती है और उसके बाद उसका रिजल्ट यहाँ पर आता है। और सेम कहानी विंडोज पीसी के साथ है, जहां पे माइक्रोसॉफ्ट का को पायलट आता है। को पायलट के अंदर भी यहाँ पे आप जो भी टास्क AI वाले करेंगे, जिसके अंदर आपको कुछ भी लिखना है, कोई भी टेक्स्ट जनरेट करना है या Images वगैरह भी करनी है, वो सारे माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर पर होंगे, वो चीज़ आपके डिवाइस के अंदर नहीं होंगी। और जब आने वाले समय में धीरे धीरे कैपेबिलिटीज इंक्रीज होंगी, तब जाके ये टास्क यहाँ पे इंप्लीमेंट होंगे आपके डिवाइस के अंदर। इसीलिए NPU आपकी मदद करता है। और पता है NPU यहाँ पे काफी ज्यादा हेल्पफुल भी रहता है। जैसे कि पिक्सल डिवाइसेस के अंदर ऑलरेडी इसका इंप्लीमेंटेशन काफी अच्छे तरीके से किया गया, जिसका रिजल्ट आप इसकी image processing के अंदर देख सकते हैं, जहाँ पे जो NPU रहता है वो आपकी जो फोटोग्राफ्स होती है उन्हें पहले से ज्यादा बेटर उसकी पोस्ट प्रोसेसिंग में मदद करता है। यानी कि आप जो भी इमेज क्लिक करें AI का यूज करके उसे और ज्यादा एनहेंस किया जा सके। इसका वीडियो रिकॉर्डिंग के अंदर यूज किया जा सकता है। अगर आप किसी से चैट वगैरह कर रहे हैं या नोट्स ऐप में कुछ लिखा हुआ है तो वहां पे उसको समराइज कर सकता है, उसको आपको बात करके सुना सकता है, यानी कि उसको ट्रांसक्राइब कर सकता है। इसके साथ ही अगर आप कॉल पे यहाँ पे बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आप रियल टाइम में कॉल्स वगैरह को ट्रांसलेट कर सकते हैं, यानी कि सामने वाला किसी और लैंग्वेज में बात कर रहा है लेकिन आपको वो सुनाई देगा कि वो हिंदी में बात कर रहा है। इस तरीके से चीजें यहाँ पे इंप्लीमेंट की जा सकती है ऑन डिवाइस के अंदर। यहाँ तक कि इमेज जनरेशन भी पॉसिबल हो सकता है। आपको बस एक टेक्स्ट लिखना है कि आपको किस टाइप की इमेज चाहिए, वो इमेज आपको मोबाइल phone यहाँ पे जनरेट कर सकता है। यहाँ तक की बात करें तो इवन आपका जो लैंग्वेज मॉडल्स होते हैं वो भी लोकली रन किए जा सकते हैं, यानी कि मोबाइल phone में आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है सिर्फ मोबाइल phone में रहे, उसका यहाँ पे प्रोसेस किया जाए, उसको देख के और आपको यहाँ पे रिजल्ट दिया जाए सिर्फ आपके मोबाइल phone की इंफॉर्मेशन का। और इंटरनेट से भले ही कनेक्टिविटी नहीं है लेकिन फिर भी आप इसका यूज कर पाएंगे। ये सब कुछ पॉसिबल होगा NPU के साथ। लेकिन अभी बताऊं प्रॉब्लम बताऊं क्या, अभी भी जो NPU मार्केट के अंदर है मोबाइल phone के Processor में आ रहे हैं, एक्सेप्ट फ्लैगशिप लेवल को छोड़ दूं तो बाकी फोन्स में है, लेकिन अभी भी उनकी परफॉर्मेंस उस लेवल की नहीं है, काफी ज्यादा वीक और काफी सारे काम भी नहीं कर पाते। इवन विंडोज पीसी के अंदर भी NPU अब अवेलेबल होने लगे, लेकिन वो भी अभी इतने ज्यादा पावरफुल नहीं है। यहाँ तक की बात करें जो स्नैपड्रैगन X एलीट यहाँ पर आया था उसका NPU अब इस लेवल पर आ गया है कि यहाँ पे डिवाइस के अंदर ही आपकी AI यहाँ पे प्रोसेस कर सकता है, क्योंकि वो कॉन्स्टेंटली स्क्रीनशॉट लेगा विंडोज का नया वर्जन और उसको AI यहाँ पे उसको देखेगी और पता लगेगा कि आप क्या-क्या काम कर रहे हो और उसके बेसिस पे आपको रिजल्ट देगा। इस टाइप की चीजें विंडोज पीसी के अंदर भी आएंगी और smartphones के अंदर भी आएंगी, जिसके लिए आप डिवाइस के अंदर ही देख पाएंगे कि आप किस चीज का काम कर रहे थे और वहां पे आपको एक बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो कहने की बात यह कि अभी जो अभी तक हमने लेवल स्क्रैच किया है ना वो बिल्कुल ही बहुत ज्यादा बेसिक है। अभी जो डेप्थ आने वाली है ना वो काफी ज्यादा कमाल की होगी Artificial Intelligence में, क्योंकि हम ऑन डिवाइस AI के बारे में बात करेंगे और इसका बेनिफिट आप ओवरऑल आपके यूजर एक्सपीरियंस पे देखेंगे, जैसे आप phone के साथ इंटरेक्ट करेंगे वो, यहाँ तक कि आपकी बैटरी लाइफ के अंदर इंप्रूवमेंट, कैमरास के अंदर इंप्रूवमेंट, या फिर इवन मोबाइल phone आपका ये भी ट्रैक कर पाएगा कि आप मोबाइल phone को किस तरीके से यूज करते हैं ताकि आपको बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट दिखाया जा सके, आपको बेस्ट पॉसिबल बैटरी लाइफ दी जा सके, आपको बेस्ट पॉसिबल यूजर एक्सपीरियंस दिया जा सके। क्योंकि आने वाले जमाने में ये लड़ाई नहीं रहेगी कि आपका मोबाइल phone में कितना अनटूटू स्कोर आता है, कितनी अच्छी परफॉर्मेंस आती है। ये लड़ाई होगी कि आपको सबसे अच्छा पर्सनलाइज्ड एक्सपीरियंस कौन देता है, आपके लिए सबसे बेहतरीन रिजल्ट आपके पर्सनल प्रेफरेंस के हिसाब से कौन यहाँ पे क्रिएट करेगा।
वो एक बात रहेगी। यहाँ पे मतलब वॉलपेपर जनरेशन से लेके आइकन पैक, आप मोबाइल phone को कैसे यूज़ करते हो, कौन सी ऐप यूज़ करते हो, वहाँ पे आप क्या काम करते हो, सब कुछ आपके लिए कस्टमाइज्ड रिजल्ट यहाँ पे निकाल कर देगा और एक कस्टमाइज्ड पर्सनलाइज्ड एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये एक चीज़ है जो आने वाले फ्यूचर में हम लोग यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे। तो खैर ये एक चीज़ है जो डेफिनेटली होने वाली है। NPU अभी भी मोबाइल phone में इसकी परफॉर्मेंस नापने के लिए AI के अलग अलग बेंचमार्क्स होते हैं, लेकिन वो भी काफ़ी ज़्यादा बेसिक है। अब आने वाले ज़माने में जब इसकी परफॉर्मेंस बढ़ेगी, जो कि टॉप्स के अंदर मानी जाती है, यानी कि टेरा ऑपरेशन पर सेकंड में, जब इसके अंदर आपको नई चीज़ें देखने को मिलेंगी, तब आप जो Artificial Intelligence के जो टास्क जिसके लिए आपको अभी ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, वो एक चीज़ रहेगी। खैर ये एक नई टाइप की चीज़ हो रही है। मोबाइल phone के अंदर ये जो Processor है, यानी कि ये जो चिप रहती है ऑलरेडी एसओसी के अंदर इंटीग्रेटेड है, लेकिन अब धीरे धीरे आप इसी चिप के ऊपर ज़्यादा एडवांसमेंट देखने को मिलेंगे और कोई भी मोबाइल phone कंपनी का लॉन्च हो, हर एक कंपनी AI के बारे में यहाँ पे बात करने वाली है। तो यार ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी जिसके बारे में बात करना चाहता था, क्योंकि हो सकता है कि आने वाले समय में मोबाइल phone के कोर्स या Processor से ज़्यादा हम शायद उसके NPU के बारे में बात करें या ये देखें कि वो कितना ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि इसका जो रिजल्ट होगा वो डायरेक्टली आप मोबाइल phone कैसे यूज़ करते हो उसके ऊपर पड़ने वाला है। यानी कि सीपीयू तो आपकी नॉर्मल परफॉर्मेंस के लिए हो गया, जीपीयू गेमिंग के लिए हो गया, लेकिन AI के लिए NPU यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो सकती है। तो यार दोस्तों यार इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। अगर आप लोग को वीडियो इन्फॉर्मेटिव या पसंद आए, इन्फॉर्मेशन सही लगे तो प्लीज़ नीचे comment करके बताओ और सब्सक्राइब करें चैनल को ऐसी वीडियोस देखने के लिए। Thank you यहाँ बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.